बहुत पहले की बात है एक शिल्पकार मूरती बनाने के लिए जंगल में पत्थर ढूनने गया, वहां उसको एक बहुत ही अच्छा पत्थर मिल गया, जिसको देख कर वहां बहुत खुश हुआ और कहा यह मूरती बनाने के लिए बहुत ही सही है, जब वहां आ रहा था तो उ उसको एक और पत्थर मिला उसने उस पत्थर को भी अपने साथ ले लिया। घर जाकर उसने पत्थर को उठा कर अपने ओजारों से उस पर कारीगरी करनी शुरू कर दिया। औजारों की चोट जब पत्थर पर हुई तो वहाँ पत्थर बोलने लगा कि मुझको छोड़ दो इससे मुझे बहुत दर्ध हो रहा है अगर तुम मुझ पर चोड़ करोगे तो मैं बिखर कर अलग हो जाऊंगा तुम किसी और पत्थर पर मूर्ती बना लो पत्थर की बात सुनकर शिल्पकार को दया आ गई उसने पत्थर को छोड़ दिया और दूसरे पत्थर को लेकर मूर्ती बनाने लगा वहाँ पत्थर कुछ नहीं बोला कुछ समय में शिल्पकार ने उस पत्थर से बहुत अच्छी भगवान की मूर्ती बना दी गाव के लोग मूर्ती बनने के बाद उसको लेने आए सोचा कि हमें नारियल फोड़ने के लिए एक और पत्थर की जरूरत होगी उन्होंने वहां रखे पहले पत्थर को भी अपने साथ ले लिया मूर्ती को ले जाकर उन्होंने मंदर में सजा दिया और उसके सामने उसी पत्थर को रख दिया अब जब भी कोई व्यक्ती मंदर में दर्शन करने आता तो मूर्ती को फूलों से पूजा करता दूद से स्नान कराता और उस पत्थर पर नारियल फोड़ता था जब लोग उस पत्थर पर नारियल फोड़ते तो वह बहुत परेशान होता उसको दर्ध होता और वह चलाता लेकिन कोई उसकी सुनने वाला नहीं था उस पत्थर ने मूर्ती बने पत्थर से बात करी और कहा कि तुम तो बड़े मजे से हो लोग तो तुम्हारी पूजा करते हैं तुमको दूद से सनान कराते हैं और लड़ों का प्रसाद चढ़ाते हैं लेकिन मेरी तो किस्मत ही खराब है, मुझ पर लोग नारियल फोड कर जाते हैं। इस पर मूर्ती बने पत्थर ने कहा कि जब शिल्पकार तुम पर कारीगरी कर रहा था, यदि तुम उस समय उसको नहीं रोकते तो आज मेरी जगद तुम होते। लेकिन तुमने आसान रास्ता चुना इसलिए अभी तुम दोहक उठा रहे हो। उस पत्थर को मूर्ती बने पत्थर की बात समझ आ गई थी। उसने कहा कि अपसे मैं भी कोई शिकायत नहीं करूँगा। इसके बाद लोग आकर उस पर नारियल फोड़ते। नारियल तूटने से उस पर भी नारियल का पानी गिरता और अब लोग मूर्ती को प्रसाद का भोग लगा कर उस पत्थर पर रखने लगे। सीख हमें कभी भी कठिन परिस्थितियों से घबराना नहीं चाहिए।